Hello friend, welcome back to study wire YouTube channel. और जैसे आप यहाँ थंबनेल में देख ही रहे होंगे कि मामा का एक निर्णय, जो कि एक मामा ने क्या हुआ कि आज अपने जो मुख्यमंत्री है शिवराज सिंह चौहान, इन्होंने एक डिसीजन लिया है जो कि NRA आपने नाम सुना होगा, और जिन लोगों ने नहीं सुना होगा तो आपको मैं सारी चीज़ें बता दूंगा अभी, ठीक है, वो अगले लेक्चर में। हम यहाँ सिर्फ NRA की बात कर रहे हैं। NRA का फुल फॉर्म बता दूँ यार मैं आपको, नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी, ठीक है, हम राष्ट्रीय भर्ती आयोग, हम ऐसा कुछ इसे बोल सकते हैं, ठीक है। जो आपने एक NET सुन रखा होगा, नेशनल एग्जामिनेशन या नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है, NET, ठीक है, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट। तो अब क्या होगा यार कि जो हमारे MP में जो वैकेंसियाँ होती है 10th level की, 12th level की और ग्रेजुएशन की, उनका एग्ज़ाम NRA के थ्रू, मतलब एक एग्ज़ाम होगा NRA के थ्रू, नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी के थ्रू, उसके बाद ही हमारा एग्ज़ाम होगा। और ये एक बड़ी घोषणा करी है, ठीक है। मैं सारी चीज़ें बता देता हूँ, फिर उसके बाद हम इन चीज़ों को और बेसिक से समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अगर आप कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो इसे ज़रूर देखिए और अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुँचाना यार। तो जैसा कि यहाँ आप देखेंगे शिवराज सिंह चौहान, ठीक है, इनका ट्विटर हैंडल है। तो यहाँ देखेंगे अपने युवा बेटा, ठीक है, बेटे बेटियों के कल्याण के लिए हमने एक और अनूठा क्रांतिकारी निर्णय लिया है। कौन ने, मतलब MP सरकार ने। प्रदेश की शासकीय नौकरियां, यहाँ पर स्पेशली नोटिस करना है आपको, प्रदेश की शासकीय नौकरियों के लिए युवाओं को अलग से कोई परीक्षा देने की आवश्यकता नहीं होगी। आगे देखोगे तो यहाँ पर आ रहा है NRA, ठीक है, NRA द्वारा आयोजित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर ही इन्हें प्रदेश में शासकीय नौकरियां मिलेगी, ठीक है। तो NRA क्या है, इसके ऊपर अगर आपको ये चीज़ें नहीं पता हो तो मैं NRA का पूरा पूरा एक वीडियो बना दूंगा कि NRA क्या होगा, NET क्या होगा, किस प्रकार से परीक्षा होगी, हमें इसमें सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होगा, किस प्रकार से नंबर लाने पड़ेंगे, क्या इसका सिलेबस होगा, ये सारी चीज़ें, ठीक है। पर आप कमेंट्स जरूर करिएगा आपको अगर ये चीज़ें नहीं पता है तो। यहाँ पर सिर्फ मामा की घोषणा मैं बता रहा हूँ आपको कि यहाँ कहीं ना कहीं हमें एक फ़ायदा भी होगा और कहीं ना कहीं एक नुकसान भी होगा, पर क्या होगा वो सारी चीज़ें हम अगले लेक्चर में देखेंगे। आगे अगर हम देखेंगे तो NRA द्वारा आयोजित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर नौकरी देने का अभूतपूर्व निर्णय लेने वाला मध्य प्रदेश पहला राज्य है। इससे युवाओं का जीवन सहज सुगम बनेगा। देश के दूसरे राज्य भी मध्य प्रदेश की इस पहल को अपनाकर अपने देश में बेटे बेटियों की बड़ी राहत देंगे, ठीक है। तो यार ये सारी एक घोषणा करी है जिसके थ्रू कहीं ना कहीं हमारे माइंड में आ रहा होगा, जिन स्टूडेंटों को ये चीज़ें पता चली होगी वो टेंशन में आ रहे होंगे, तो वो टेंशन ना ले। ये सारा माजरा क्या है, ये सब चीज़ें क्या है, उनके बारे में मैं एक अलग से सेपरेट वीडियो ला लूँगा। 10 से 15 मिनट की हमारी चर्चा होगी जिसमें NRA, NET, SET सारी चीज़ों को हम समझाएंगे और किस प्रकार एग्जाम होगा और आपको कैसी तैयारी अभी आगे रखनी है और क्या चीज़ें, इससे ज़्यादा घबराना नहीं है, क्या चीज़ें ये है, पूरी की पूरी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यार अगला लेक्चर आप जरूर देखिएगा, परंतु इसे जितना ज़्यादा हो सके उतना शेयर करो, अपने दोस्तों तक पहुंचाओ कि घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये सारी चीज़ें क्या है वो हम बिल्कुल आगे देखने वाले हैं, ठीक है। तो यार अगर फर्स्ट टाइम channel पर आए तो channel सब्सक्राइब कर दें, अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही हो तो आप इसे लाइक कर दें और शेयर जरूर कर दें, ठीक है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।